हिमाचल प्रदेश में एक जून को लोग सभा चुनाव और विधान सभा उपचुनाव के लिए मतदान होना है। चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पाटिया ताबर तोड चुनावी प्रचार में चुटी है। इसी क्रम में केंद्री ग्रे मंत्री अमिश्या ने आज हमीरपूर में जनसभा को संभोधित किया। इस सभा को लेकर भाजपा ने ताओ कारकर ताओ और जनता में जोश्ट दिखा। उन्होंने दावा किया कि भाजपा प्रदेश की चारों लोकसभा और छे विधान सबा सीटों के उपचुनाब की सीटों पर भारी बहुमत से जीत दर्च करेगी अमिश्या ने हमीरपू लोकसभा छेतर में रैली को संबोधित करते हुए कहा कि पाथ चरण का चुनाब हो चुका है आज छठे चरण का मतदांचारी है पाथ चरण में मोदी 310 पार कर गए हैं चठे और साथवे में 400 पार कराकर मोदी को फिर से प्रधान मन्तरी बनाना है साथ ही कहा कि साथवे चरण बालों पर 400 पार की जिम्मिदारी है पाईयो बेनो पाथ चरण का चुनाब हो चुका है अज छठे का वोटिंग चालू है पांच चरण का परिणाम जानना है क्या अरे जोड चे बोलो जानना है क्या देखो भई पांच चरण में मोदी जी 310 पार कर गए है 310 और एक छटे और साथ मेंने 400 पार करा कर मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाना तो भाईयों बेनों 400 पार की जिम्मेदारी किस पर है किस साथवे चरण वालों पर 400 पार की जिम्मेदारी है याद रखना भाईयों बेनों हमारा तो 400 पार हो रहा है राहूल बाबा फिर एक बार 40 के नीचे सिमट रहे हैं 40 के